नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। मैं आपका भाई विवान स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel the Adhiraj classes पे। और गाइज आज से हम अपनी नई सीरीज शुरू कर रहे हैं KVS PRT science की, ठीक है। साइंस में अगर आप देखेंगे, एक बार साइंस का syllabus देखते हैं फिर मैं आपको बताता हूं। तो गाइज ये general science KVS PRT का जो syllabus है ये तीन पार्ट में डिवाइड है आपका। ये है आपका बायो का पोर्शन है, ये आपका केमिस्ट्री का और ये है आपका फिजिक्स का, ठीक है। कुछ बच्चों के मुझे मैसेजेस आए थे कि उन्हें फिजिक्स में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाता हूँ। वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट रहेगी क्योंकि अभी स्कूल ओपन हो गए हैं तो थोड़ा सा टाइम कम मिल पा रहा है, ठीक है। लेकिन पूरा syllabus मैं कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। ये आज की जो वीडियो है थोड़ी सी डिस्क्रिप्टिव वीडियो है और इसमें कुछ क्वेश्चन भी इंक्लूडेड हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और आज के चैप्टर को। Motion, हिंदी में हम इसको कहते हैं गति, ठीक है। अब आप मुझे यहाँ पे दो इमेजेस आपको दिखाई दे रही होंगी मेरी स्क्रीन पे, तो ये बताइए कि क्या इनमें गति हो रही है? क्या ये दोनों ही जो इमेजेस हैं इनमें कुछ गति हो रही है? क्या कुछ motion इन्वॉल्व है? यदि हाँ तो क्यों? मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका रीज़न क्या है कि क्यों गति हो रही है, आप क्यों मानते हैं कि गति हो रही है। गाइज मैं आपको जो फिजिक्स पढ़ाऊंगा वो इस तरह से पढ़ाऊंगा कि अगर कोई बच्चा आर्ट्स से है या कॉमर्स से है उसको भी समझ में आ जाए, ठीक है। काफ़ी पिक्चर्स लेके मैंने इंक्लूड करके आपको समझाने की कोशिश की है, आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और लास्ट में कुछ क्वेश्चंस हैं कि किस तरह के क्वेश्चन जो है लास्ट ईयर के पेपर में पूछे गए थे, ठीक है। तो आपने देख ली होंगी इन दोनों इमेजेस को। अगली इमेज पे चलते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपको दो आदमी दिखाई दे रहे होंगे। एक आदमी बेंच पे आके बैठता है, ठीक है, और एक आदमी यहाँ पे पहले से बैठा हुआ है और कुछ बुक पढ़ रहा है। तो क्या बताइए, ये जो येलो टी शर्ट मैन है, क्या ये motion में है, ये गति कर रहा है? चलिए अब आगे चलते हैं। अब motion क्या होता है ये आपको दिखाई दे रहा होगा। उससे पहले हम नीचे जो एक जो गति कर रहा है एक आदमी उसको देखते हैं, ठीक है। ये पहले जाता है फिर वापस आता है, ठीक है। तो टाइम के अनुसार ये कुछ गति कर रहा है। तो motion क्या होता है आप देख सकते हैं, change in a position of a body with time. Motion क्या होता है? Change in a position of a body with time, यानी कि समय के अनुसार यदि किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन होता है तो उस वस्तु की अवस्था को गति कहते हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं कि ये जो आदमी है पहले कुछ यहाँ पे था, ठीक है। जैसे जैसे समय समय किसी के लिए नहीं रुकता है, ठीक है, जैसे समय बढ़ता है इसकी पोजीशन कुछ बढ़ती चली जाती है, यानी कि जो इसकी जो पोजीशन थी, इसकी जो पोजीशन है वो चेंज हो रही है, और क्या इसके साथ साथ जो टाइम है वो भी चेंज हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि change in a position of a body with time, तो उसको हम क्या कहेंगे, गति या फिर motion, ठीक है। समझ में आया? आगे चलें।
गाइस सेकंड स्लाइड में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि क्या yellow T shirt man motion में है? आपने कहा होगा कि नहीं, ठीक है, लेकिन हमारी अर्थ तो मूवमेंट कर रही है, वो सूरज के चारों ओर घूमती है और अपने एक्सिस पे भी घूमती है, अपने एक्सिस पे घूमती है, उसी की वजह से दिन और रात होते हैं। और हमारे सन के जो ऑर्बिट के चारों ओर घूमती है अपने ऑर्बिट में, तो उसकी वजह से आपके ऋतु परिवर्तन होता है। तो येलो टी शर्ट मैन तो आराम से बैठा है, ठीक है। अगर आप इस पिक्चर में देखेंगे तो एक मैन जो है, एक आदमी गति कर रहा है, दूसरा आराम से बैठा है, यानी कि आप कह सकते हैं वो motion में नहीं है, ठीक है। तो ये क्या होता है, motion हमारा रिलेटिव टू ऑब्जर्वर होता है, यानी कि स्थिति पे निर्भर करता है कि जो देखने वाला है वो किस स्थिति में है। इसको हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक ट्रेन जा रही है और एक आदमी यहाँ पर बैठकर उस ट्रेन, चलती हुई ट्रेन को देख रहा है, ठीक है। तो इस ट्रेन के अंदर जो लोग बैठे हैं, ठीक है, इस व्यक्ति के अनुसार वो लोग motion में हैं, और जबकि ट्रेन के अंदर जो लोग अपनी सीट पर बैठे होंगे एक दूसरे के लिए वो motion में नहीं है, वो आराम से अपनी सीट पर बैठे हुए हैं या लेटे हुए हैं। तो motion क्या होता है, motion is relative to observer, यानी ये देखने वाले के ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। आपको ये याद रखना है कि motion is relative to observer. Motion क्या होता है, change in a position with time, ठीक है। जैसे जैसे टाइम चेंज हो रहा है उसकी पोजीशन चेंज हो रही है, तो हम कह सकते हैं कि वो है व्यक्ति motion में है, गति में है, ठीक है। आगे चलते हैं अब। अब आप यहाँ पे आपको कुछ कारें दिखाई दे रही होंगी। क्या ये जो सभी कारें हैं इनकी, क्या ये सभी कारों का motion सेम है? आप कहेंगे नो। क्यों? क्योंकि स्पीड जो है यहाँ पे सभी कारों की डिफरेंट है, सभी जीतना चाहती हैं जो रेस हो रही है यहाँ पे, तो ये सभी कारों का motion सेम नहीं है, ठीक है। इनकी जो स्पीड है वो अलग-अलग है। और आपको पता होगा स्पीड को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, speed is total distance covered upon total time taken. Hindi में हम इसको कहते हैं चाल, ठीक है। यह क्या होता है, कुल तय की गई दूरी बटे में कुल लिया गया समय, ठीक है। हिंदी वालों के लिए लिखा है यहाँ पे चाल बराबर दूरी बटे समय। गाइज मैं एक चीज और आपको बता दूँ कि जो अधिकतर क्वेश्चन पूछे जाते हैं KVS PRT के एग्जाम में वो यहीं से पूछे जाते हैं, स्पीड के कॉन्सेप्ट से ज़्यादा पूछे जाते हैं। इसके जो बाद के टॉपिक मैं आपसे लूंगा, जो डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, वेलोसिटी है, एक्सिलरेशन है, इनसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन स्पीड से पूछे जाते हैं। और स्पीड को हम किस में नापते हैं, स्पीड को हम मीटर पर सेकंड में नापते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति यहां से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने में दस मिनट का समय लेता है, ठीक है? और ये जो डिस्टेंस है, ये है हंड्रेड मीटर। तो बताइए कि उसकी स्पीड क्या होगी? तो आपको पता है कुल तय की गई दूरी बटे में समय। समय क्या इतना है? दस मिनट। लेकिन मैंने बताया कि जब भी हम फिजिक्स में कैलकुलेट करेंगे, मीटर पर सेकंड से करेंगे। तो ये तो ऑलरेडी मीटर में है, इसको तो हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसको हम चेंज कर लेते हैं। ये जो मिनट है, इसको हम सेकंड में चेंज कर लेते हैं। सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ज़ीरो से ज़ीरो, तो one upon six metre per second उसकी स्पीड आ गई, ठीक है। अब आपने एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दी, मान लीजिए किसी आदमी ने यहाँ से यहाँ तक दूरी तय की, तो क्या ये उसकी स्पीड जो है हमेशा सेम थी? नहीं। हो सकता है कि उसने यहाँ से, मैं दूसरा कलर से आपको बताता हूँ, उसने यहाँ से यहाँ तक की दूरी बहुत तेजी से तय की हो और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कुछ स्लो हो गया हो, फिर वो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कुछ उसने ज़्यादा तेजी से तय की हो, तो यानी कि उसकी स्पीड हो सकता है कुछ बढ़ती हो कुछ घटी हो। आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, मान लीजिए एक कार जो है वो ए पॉइंट से शुरू होती है और बी पॉइंट तक जाती है, ठीक है, और इस दूरी को तय करने में वो पूरे 60 सेकंड का समय लेती है। तो ज़रूरी नहीं है कि उसकी शुरू में स्पीड थोड़ी कम रही होगी, फिर एकदम स्पीड उसकी बढ़ के उसने वो यहाँ तक पहुँचा होगा, तो ये उसकी स्पीड सेम तो नहीं थी। तो जो भी हम कैलकुलेशन करते हैं, जो हम स्पीड निकालते हैं, वो हमारी एक्चुअल में स्पीड नहीं होती है, यानी कि उस स्पीड ये लगातार सेम नहीं रही है। हम निकालते हैं हमेशा एवरेज स्पीड, यानी कि इसको हम हिंदी में कहेंगे औसत चाल। दोबारा सुन लीजिए, हम जो स्पीड कैलकुलेट करते हैं ये हमारी एक्चुअल स्पीड, यानी कि ये स्पीड लगातार नहीं रही है। मान लीजिए किसी की, किसी कार की स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर है, तो 10 किलोमीटर पर आवर उसकी लगातार स्पीड नहीं है, ठीक है। मान लीजिए बीच में कोई ट्रैफिक आया होगा, उसे रुकना पड़ा होगा, ठीक है, तो उसकी जो स्पीड है ये लगातार नहीं है। ये तो हम जो निकालते हैं ये होती है इसकी औसत स्पीड, यानी कि औसत चाल, ठीक है। याद रखना, इसी के बेस पर कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस तरीके से पूछे जाते हैं, अब एक एक करके देखते हैं, ठीक है। चलिए अपने क्वेश्चन पे आते हैं। Mini goes to the market at the rate ten metre per second, यानी मिनी जो मार्केट जाती है वो 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से मार्केट जाती है, 5 मीटर प्रति सेकंड की दर से वो वापस आती है। उसकी जो डिस्टेंस है मार्केट से घर तक की वो है 50 मीटर, तो आपको उसकी एवरेज स्पीड बतानी है, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद है, अभी मैंने आपको बताया था, जो समय होता है वो क्या होता है, दूरी बटे में चाल।
दूरी यहाँ पे कितनी है? घर से लेके बाजार तक की दूरी है वो है 50 मीटर, यानी वो 50 मीटर जाती है, 50 मीटर ही वापस आती है। ठीक है, जाते समय उसकी जो स्पीड है वो है 10 मीटर पर सेकंड, तो उसको कितना समय लगा यहाँ पे? 5 सेकंड का समय लगा। इसी तरह से अगर हम दूसरे उसमें देखें, 50 मीटर की डिस्टेंस आते टाइम वो कवर करती है और उसकी स्पीड यहाँ पे कम है, वो है 5, तो यहाँ पे उसको कितना समय लगा? 10 सेकेंड। 5 और 10 टोटल उसको समय कितना लगा? 15 सेकेंड। ठीक है, इन्होंने हमसे पूछी है औसत गति। औसत गति कैसे निकालेंगे हम, या औसत चाल कह सकते हैं। ये जो समय है इसके अपॉन में आ जाएगा, जो इसकी चाल होगी वो होगी दूरी बटे में समय। आपको जैसा मैंने बताया था कि हमें तो इसकी औसत चाल निकालनी है, तो कुल तय की गई दूरी लिया गया कुल समय। ठीक है, तो कुल दूरी इसने कितनी तय की है? 50 प्लस 50 100, और कुल समय इसको कितना लगा है? 15 सेकंड। अभी हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया तो 100 अपॉन में 15। अब देख लीजिए यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन सा सही बैठता है। 15 सिक्स ज़ा नाइन्टी, ये 6.66 आएगा। ठीक है, समझ में आया? औसत गति हमें निकालनी थी, हमने यहाँ पे निकाल दी। अब अगला क्वेश्चन जो है वो KVS PRT के एग्जाम में पूछा गया था। ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को, बहुत सारे लोगों ने गलत किया था। An object cover two equal distances with speed v1 and v2, यानी जो उसकी स्पीड है पहले v1 है v2 है, और इसने टू इक्वल डिस्टेंसेस कवर किए हैं। अभी आपने जैसे पिछला क्वेश्चन देखा। अब आपको एवरेज स्पीड निकालनी है इसकी, बिल्कुल सेम उसी तरीके से हम करेंगे। ठीक है, जैसे अभी हमने पहले निकाला है। मान लेते हैं हम जो डिस्टेंस है वो d है, ठीक है, यानी जाते समय d है और आते समय भी d है। टोटल डिस्टेंस नहीं है ये, ये एक तरफ की डिस्टेंस जो है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक की डिस्टेंस को हमने d मान लिया, स्मॉल d मान लेते हैं। टाइम की अगर हम बात करें तो हम पहले टी वन निकालेंगे, यानी कि जो इसको जाते समय जो इसका टाइम लगा, तो टाइम कैसे निकालते हैं हम? तय की गई कुल दूरी बटे में जो इसकी स्पीड है। ठीक है, स्पीड क्या है यहाँ पे? We one. ठीक है, अब टी टू निकाल लेते हैं हम। टी टू भी हम इसी तरह निकालेंगे, दूरी बटे में जो इसका स्पीड है। आपको फॉर्मूला याद है, जो समय होता है वो होता है दूरी बटे में चाल, यानी टोटल डिस्टेंस अपॉन में इसकी स्पीड, टोटल डिस्टेंस अपॉन में स्पीड।
तो d अपॉन में we to T one निकाल लिया हमने टी टू निकाल लिया, ये तो दोनों समय आ गए, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में टेन सेकंड और फाइव सेकंड आए थे। अब हमें निकालना है total time taken, total time. तो इन दोनों को प्लस करेंगे हम, T one plus T two को प्लस कर देंगे हम, तो d अपॉन में वी वन और d अपॉन में वी टू, इनको हमें प्लस करना है। तो कैसे प्लस करते हैं आपको याद है, वी वन और वी टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी और इसके बाद इसकी मल्टीप्लाई इधर और इसकी मल्टीप्लाई इधर, तो d V one plus V two, मैं इसे इस तरह भी लिख सकता हूँ क्योंकि d V one d V two बात होके सॉल्व होके वही आएगा। तो ये आ गया आपका टोटल टाइम। अब हमें इसने क्या पूछा है, इसने पूछी हमसे औसत गति निकालो। तो औसत गति निकालने के लिए क्या होगा फॉर्मूला, दूरी बटे में, ये समय इसके अपॉन में आ जाएगा, ये आ जाएगा दूरी बटे में चाल। दूरी कितनी है यहाँ पे, जाते समय d और आते समय d, तो टोटल कितनी हो गई दूरी, टू डी, ठीक है। और टाइम टेकन कितना है, टाइम आपका ये रहा d, इसको यहाँ पे मैं रब कर देता हूँ, v one plus V two यहाँ पे है वी वन वी टू. देखिए ये वी वन वी टू तो चला जाएगा आपका ऊपर और d से d कैंसिल हो जाएगा, तो जो इसका आंसर आएगा two V one V two upon में v one plus V two, ये इसका आंसर है, two V one V two V one plus V two. तो एक बार दोबारा से इसको हम रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने टाइम वन निकाला, कैसे निकाला, हमने कुछ भी डिस्टेंस मान ली और जो इसकी स्पीड है उसको हमने अपॉन में रख दिया। फॉर्मूला आपको याद रखना ये रहा। फिर हमने टी टू निकाला, वो आपका ये रहा। टोटल टाइम को हमने प्लस कर दिया, वो आया हमारा ये, ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा टोटल टाइम टेकन है, ठीक है। अब इसने हमसे औसत स्पीड पूछी थी, तो उसका फॉर्मूला होता है दूरी बटे में चाल, ये इसके अपॉन में आ जाएगा, तो चाल बराबर दूरी बटे में समय, तो इसको हम, हमने फॉर्मूले में रख दिया, ठीक है। डी से डी कैंसिल, ये आ गया हमारा two V one V two upon में V one plus V two. Guys मैंने इसके ऑप्शन जो है आपको इसीलिए नहीं दिए थे कि आप इसको खुद सॉल्व करें, और इसको एक बार आप खुद भी सॉल्व करके देखना। ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, लेकिन ये आपके K V S P R T के एग्जाम में लास्ट ईयर पूछा जा चुका है, ठीक है। और अधिकतर मैंने जैसा बताया कि क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं अधिकतर स्पीड से पूछे जाते हैं। क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे, आपको सिर्फ इसका ये जो बेसिक है याद रखना है, जो इसके फॉर्मूला है वो याद रखना है, ठीक है। गाइज आज की क्लास में इतना ही, इसकी अगली क्लासेस में मैं पढ़ाऊंगा आपको टाइप्स ऑफ motion के बारे में, ठीक है।